अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकास हैदर और आप देख रहे हैं haider tv। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि pakistan का एक सियासतदान ऐसा है जिसके बेटे के पास दुबई के अंदर बावन विले मौजूद हैं? और क्या आपको पता है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर shehbaz shareef का बेटा अपने बाप से भी ज़्यादा अमीर है? और क्या आपको पता है कि pakistan के एक पॉलिटिशियन के बेटे के पास इतनी ज़्यादा ज़मीन है कि उस पर एक नया मुल्क बनाया जा सकता है? वेल, आज की इस वीडियो में मैं आपको Pakistani politicians के rich किड्स के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। दोस्तों, इस वीडियो में जितनी भी इंफॉर्मेशन दी गई है वो सब न्यूज़ आर्टिकल्स और pakistan मीडिया हाउसेस की पब्लिश्ड रिपोर्ट्स पर बेस्ड है। सो इस वीडियो में बताई गई किसी भी बात को दिल पर नहीं लेना, बल्कि अपनी गुर्बत और इन माँ के लाडलों की अमीरी को देखकर चिल करें। Thanks. इसहाक डार सन्स। दोस्तों, अगर आपको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट है तो आप इसहाक डार को जानते होंगे। ये इस वक्त pakistan की फाइनेंस मिनिस्टर हैं। इनके दो बेटे हैं जिनके नाम अली और हसनैन डार हैं। ऑफ कोर्स अगर डैडी फाइनेंस मिनिस्टर हों तो बेटों को फाइनेंस की प्रॉब्लम कैसे हो सकती है। ऊपर से इनके बेटे अली डार nawaz shareef के दामाद भी हैं। खैर, पॉलिटिकल और गवर्नमेंट पावर तो इन दोनों भाइयों के पास है ही, लेकिन असल कहानी दौलत की है। ये दोनों भाई H D S group company के मालिक हैं जो कि दुबई में बेस्ड है। आपको जानकर हैरानगी होगी कि एच डी एस कंपनी के पास नौ बिलियन डॉलर के एसेट्स मौजूद हैं और अली डार इस वक्त इस कंपनी के सीईओ हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि इसहाक डार के बेटों के पास दुबई में कितने असासे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल तो जुमेरा लेक के करीब इनकी उनतालीस मंजिला बिल्डिंग है जिसका नाम एच डी एस टावर है। इसके अलावा इनकी दो बिल्डिंग्स दुबई के इंटरनेशनल सिटी में भी मौजूद हैं। मोरओवर शेख जायद रोड पर भी इनकी एक सन स्टार नामी अपार्टमेंट बिल्डिंग है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि ये बिजनेस टाइकून दुबई का सबसे बड़ा रेंट कार बिजनेस रन करते हैं जिसमें लैम्बोर्गिनी, फरारी और दुनिया की हर लग्जरी कार अवेलेबल है। जस्ट इमेजिन कि इतनी दौलत के साथ इनका अपना लाइफस्टाइल कैसा होगा। एनीवे, आपको बताता चलूं कि इनके पापा इसहाक डार पर चौदह मिलियन डॉलर की मनी लॉन्ड्रिंग और दर्जनों मनी रिलेटेड केसेस किए गए थे, लेकिन कोई भी इनका कुछ नहीं बिगाड़ सका। असद महमूद। दोस्तों, आप सब pakistan के सदाबहार लीडर मौलाना फजलुर रहमान को तो जानते होंगे। असद महमूद मौलाना फजलुर रहमान के बेटे हैं। इनके वालिद साहब तो पावरफुल और अमीर हैं ही, लेकिन असद खुद भी एक पॉलिटिशियन हैं। ये इस वक्त pakistan के कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि ये मौजूदा जमात उलमाए इस्लाम के प्रेसिडेंट हैं। ऑफिशियली तो असद भाई की इनकम टीचिंग के जरिए डिक्लेयर की गई है जो कि पॉलिटिक पीके के मुताबिक दो लाख छिहत्तर हजार रुपये बनती है। लेकिन आपको जानकर हैरानगी होगी कि असद महमूद ने रिसेंटली फॉरेन का एक विजिट किया था जिसमें चौरासी मिलियन से ज्यादा का खर्चा आया था। एनीवे, अगर इनकी एसेट्स की बात की जाए तो ये अपने पापा की जायदाद के वारिस हैं। नैब के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान एक बिलियनियर हैं और इनके पास कई शुगर मिल्स हैं। और अगर आप इनकी ज़मीनों के बारे में सुनेंगे तो शायद आपके होश उड़ जाएंगे। नैब की तहकीक के मुताबिक मौलाना के पास पूरे pakistan में बीस हजार किनाल से भी ज्यादा जमीन मौजूद है और इनके एक गांव का घर ही सौ किनाल जमीन पर बना हुआ है। वेल इसके अलावा असद और इनके डैड लग्जरी गाड़ियों में ट्रैवल भी करते हैं। प्लस इनकी लाइफ इतनी लेविश है कि देखकर कोई भी दंग रह जाएगा। खैर असद महमूद न सिर्फ अपने वालिद के अरबों रुपए की जायदाद के वारिस हैं बल्कि ये पॉलिटिक्स में भी तेजी से तरक्की कर रहे हैं। बहरहाल जो भी हो, अगर पैसा और पावर दोनों ही अरूज पर हों तो बंदा ऑटोमेटिकली चिल हो जाता है। बिलावल भुट्टो। दोस्तों आसिफ अली जरदारी की औलाद बिलावल भुट्टो को तो pakistan का बच्चा बच्चा जानता है। वेल अब जिस बच्चे के अम्मी अब्बू, नाना नानी और दादा सारे के सारे ही सियासतदान हों, उससे आप सब क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऑफ कोर्स बिलावल को तो दौलत और पावर दोनों ही घुट्टी में मिल गए थे। एनीवे बिलावल इस वक्त pakistan के फॉरेन मिनिस्टर हैं और इसके अलावा ये pakistan पीपल्स पार्टी के चेयरमैन भी हैं। वेल अगर बिलावल भाई की वेल्थ की बात की जाए तो वो हम सब की सोच से ऑलमोस्ट दो सौ गुना ज्यादा है। ऑफिशियली तो इनके डिक्लेयर्ड एसेट्स की वैल्यू 1.5 बिलियन है, लेकिन आप बिलीव नहीं करेंगे कि लाहौर बहरिया टाउन में मौजूद 200 किनाल का सिर्फ इनका एक बिलावल हाउस ही 5 बिलियन से ज्यादा वैल्यूएबल है। और ये कोई आम घर नहीं है बल्कि ये घर बुलेट और बॉम्ब प्रूफ है। इसके अलावा बिलावल के पास 24 प्रॉपर्टीज हैं जिनमें दुबई के दो मेंशन्स, कमर्शियल और एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीज शामिल हैं। मोरओवर इन्होंने दुबई के अंदर 22 जगहों पर इन्वेस्टमेंट की हुई है और इवन यूके में भी इनकी प्रॉपर्टीज मौजूद हैं। आपको जानकर हैरानगी होगी कि बिलावल की सिर्फ सिक्योरिटी का खर्चा ही सैंतीस करोड़ रुपए से ज्यादा है। ये सब तो इनकी ऑफिशियल वेल्थ थी, लेकिन अनऑफिशियली 2018 में बिलावल पर इल्जाम लगाया गया कि इन्होंने 35 बिलियन की मनी लॉन्ड्रिंग की है। वेल इस बंदे के पास एक्चुअल में कितनी दौलत है, आप और मैं इस बात का अंदाजा भी नहीं लगा सकते। हमजा शहबाज। दोस्तों हमजा शहबाज pakistan के मौजूदा प्राइम मिनिस्टर shehbaz shareef के बेटे हैं। ये बंदा सिर्फ पीएम का बेटा ही नहीं बल्कि खुद भी पंजाब का चीफ मिनिस्टर रह चुका है। वेल आजकल तो हवलदार के बच्चे भी काबू नहीं आते, हमजा के अब्बू तो फिर भी pakistan के प्राइम मिनिस्टर हैं। एनीवे डिस्पाइट बीइंग पावरफुल ये बंदा एक्सट्रीमली rich भी है। इवन डेली टाइम और डॉन के मुताबिक हमजा अपने डैडी shehbaz shareef से भी ज्यादा अमीर है। वैसे तो इनके डिक्लेयर्ड वेल्थ 411 मिलियन से ज्यादा है, लेकिन 2019 की नैब रिपोर्ट के मुताबिक जब नून लीग की हुकूमत थी तो हमजा के एसेट्स में अचानक 2000% का इजाफा हो गया था। डेली टाइम्स के मुताबिक हमजा की लाहौर में 12 कमर्शियल प्रॉपर्टीज और 670 किनाल जगह है। इसके अलावा इस बंदे की 21 शुगर और टेक्सटाइल मिल्स में पार्टनरशिप भी है। ये सब वो एसेट्स हैं जो हमजा ने हुकूमत pakistan को डिक्लेयर किए हुए हैं। लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि हमजा और इनके पापा shehbaz shareef पर मनी लॉन्ड्रिंग का एक केस किया गया जिसके मुताबिक इन्होंने 16 बिलियन से ज्यादा पैसा मुल्क से बाहर भेजा है। मोर ओवर हमजा की सिर्फ pakistan में ही नहीं बल्कि लंदन में भी प्रॉपर्टी है और इन फ्लैट्स की वैल्यू एक मिलियन पाउंड से ज्यादा है। हमजा सिर्फ खुद ही नहीं बल्कि इनकी दो बीवियां भी शदीद अमीर हैं। इनकी वाइफ नुसरत के पास जो घर हैं इनकी कीमत ही 370 मिलियन से ज्यादा है। वेल, इस बंदे की तो सच में मौज लगी हुई है। जुनैद सफदर। दोस्तों हमारे मुल्क में अगर किसी शख्स का बाप गवर्नमेंट ऑफिसर हो तो इसकी फैमिली और स्पेशली बेटे पूरे pakistan के मालिक बन जाते हैं। लेकिन क्या हो अगर किसी की माँ, नाना और ऑलमोस्ट पूरा खानदान ही मुल्क पर हुकूमत कर रहा हो। ऑफ कोर्स ऐसे बंदे से ज्यादा चिल और भला कौन हो सकता है। जुनैद सफदर मुस्लिम लीग नून के फाउंडर nawaz shareef के ग्रैंडसन और मरियम नवाज के बेटे हैं। वैसे तो फिलहाल ये बंदा पॉलिटिक्स से दूर है, लेकिन इनकी अम्मी ने पूरी लाइफ इन्हें किसी चीज की कमी नहीं होने दी। इस चीज का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि जुनैद ने पूरी लाइफ कोई काम नहीं किया, और तो और इनके अब्बू कैप्टन सफदर भी कोई काम नहीं करते। इसके बावजूद जब जुनैद की शादी हुई तो ये ऑलमोस्ट pakistan की सबसे एक्सपेंसिव वेडिंग थी। आप बिलीव नहीं करेंगे कि शादी में जुनैद ने जो शॉल पहनी हुई थी इसकी ही प्राइस ऑलमोस्ट 50 लाख के करीब है और मरियम नवाज ने अपने बेटे को 140 मिलियन की मर्सिडीज कार भी गिफ्ट की। मजे की बात यह है कि जुनैद की फाइनेंशियल लाइफ बिल्कुल सीक्रेट है, लेकिन ए आर वाई न्यूज़ के मुताबिक पेंडोरा लीक्स ने जुनैद की 5 ऑफशोर कंपनीज एक्सपोज की हैं। इसके अलावा मरियम नवाज की लंदन प्रॉपर्टी, pakistan में 1506 कनाल जमीन और अरबों रुपए के वारिस अकेले जुनैद भाई हैं। एनीवे, इस बंदे और इसकी आने वाली ऑलमोस्ट 14 नस्लों को फाइनेंस की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो दी haider tv पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।